हेलो दोस्तों, मैं ankur bharti, dynamic depot में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को extension board banana bataunga कि आप अपने घर पे extension board को कैसे बना सकते हो। तो उसके लिए अगर आपको जिस टाइप का socket का ज़रूरत होता है, जैसे कि मैं 16 एम्पियर का socket use करने वाला हूं, तो दोनों 16 एम्पियर socket है और इसके लिए मैं एक बॉक्स लेते आया हूं जो कि ये socket इसमें लगाने वाला हूं और extension board जैसा इसको यूज में लाने वाला हूं। जब आप extension board बनाओगे तो उसमें क्या-क्या इक्विपमेंट रिक्वायर्ड होगा, तो फर्स्ट एक स्क्रू ड्राइवर, एक वायर कटर और दो कलर का वायर। जैसे कि आप फेज और न्यूट्रल को कैसे पहचान पाओगे, उसके लिए आप दो तरह का वायर ले लेना और आप एक प्लग भी ले लेना, ताकि आप extension board को जितना चाहते हो उतना एक्सटेंड करके बना सकते हो। तो फर्स्ट मैं सारे स्क्रू से सारे socket को टाइट कर लेता हूँ। मैंने इसमें फिट कर दिया अच्छे से। अब मैं इसका इंटरनल connection करता हूं और आप लोगों को दिखाता हूं कि इसको कैसे कनेक्ट किया जाता है। तो जैसे कि एक लाइन होता है, एक न्यूट्रल होता है और एक अर्थ होता है। तो अर्थ का मैं connection नहीं करूंगा, मैं लाइन और न्यूट्रल का connection करके आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे कनेक्ट किया जाता है। क्योंकि अगर आपके घर में अर्थ वायर आया हुआ है तो आप इससे इस प्लग में अर्थ से कनेक्ट कर देना। अदरवाइज अगर आपके घर, घरों में अर्थ connection नहीं आया हुआ है तो आप इसको लीव करके भी छोड़ सकते हो, मीन्स इसको छोड़ के रख सकते हो, इसमें connection करना कंपलसरी नहीं है। तो मैं आप लोगों को फेज और न्यूट्रल का connection आप करके दिखाता हूं कि कैसे किया जाता है। तो आप देख सकते हो लाइन को ही फेज कहते हैं और ये न्यूट्रल है। तो ये दोनों को आपस में कनेक्ट करना है और ये दोनों को आपस में कनेक्ट करना है, उसके बाद आपको सप्लाई देना है। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे कनेक्ट किया जाता है। मैं ब्लू वाले वायर को न्यूट्रल मान रहा हूँ और मैं न्यूट्रल न्यूट्रल से कनेक्ट कर देता हूँ। ऐसे ही फेज के लिए भी एक वायर कट कर लेना है। ये न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल है, ये लाइन, ये लाइन। तो मैं लाइन को येलो कलर से इंडिकेट कर रहा हूँ, येलो वायर से इंडिकेट कर रहा हूँ। तो लाइन को लाइन में कनेक्ट कर दूंगा। तो मैं लाइन को इस वाले लाइन पॉइंट में जाएगा।
और ये न्यूट्रल दूसरे वाले न्यूट्रल पॉइंट में जाएगा। तो आप देख सकते हो कितना इजी connection था। मीन्स अगर आपका दो socket है और आपको उसको extension board बनाना है, फेज को फेज से कनेक्ट कर दो, न्यूट्रल को न्यूट्रल से कनेक्ट कर दो, और अगर आपको ग्राउंड का भी connection करना है तो इसमें सिंपली कनेक्ट कर दो और डायरेक्ट आप प्लग में यहाँ पे कनेक्ट कर दो। न्यूट्रल ये फेज हो गया, तो मैं दोनों से कहीं पे भी एक सप्लाई ले सकता हूँ। तो मेरा extension जो बोर्ड बनेगा वो ज़्यादा लंबा नहीं रख, रखूँगा, तो मैं इतना लंबा वायर ले रहा हूँ और मैं इसको बीच में से कट कर दे रहा हूँ। और यहाँ से मैं सेम कलर का वायर ले ले रहा हूँ, जैसे कि एक मेरे को फेज कनेक्ट करना है, एक न्यूट्रल। तो मैं कहीं से भी कनेक्ट कर सकता हूँ, या तो यहाँ पे या पे या तो फिर यहाँ पे, क्योंकि ये तो आपस में शॉर्ट है। और अगर आप चाहते हो कि मैं इंडिकेटर और स्विच भी कनेक्ट करना चाहता हूँ extension board में, तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो वीडियो, जिसमें पूरा डिटेल बताया गया है। और दूसरे वाले पॉइंट में यहाँ से कनेक्ट कर दूंगा। ये टाइटली कनेक्ट हो चुका है। ये दोनों वायर को प्लग में लगाता हूँ और उसके बाद मैं सप्लाई देता हूँ। ये अच्छे से फिक्स हो गया। और अगर आप अर्थिंग का भी connection करते हो तो अर्थ वाला वा-, वायर आप डायरेक्ट अर्थ में कनेक्ट कर देना, तो ये कनेक्ट हो जाएगा। ये आप देख सकते हो स्क्रू दिया हुआ है ताकि ये वायर को टाइट से पकड़ ले, तो आप इसको भी टाइट कर लेना ताकि आपका वायर खिंचाए ना। और आप देख सकते हो मैं यहाँ पे डालना भूल गया, तो आप जब भी connection करो तो फर्स्ट इसमें होल कर लेना, उसके बाद यहाँ से वायर को डाल लेना, उसके बाद ही आप connection करना। तो चलो मैं इसको देखता हूँ टेस्ट करके कि ये extension board मेरा सही connection हुआ या नहीं हुआ। तो फर्स्ट मैं इसमें सप्लाई दे देता हूँ, ये सप्लाई आ गया। और जैसा कि आप देख सकते हो इसमें 16 एम्पियर का socket लगा हुआ है। तो आप इसमें डायरेक्ट अगर आप कोई अपना चार्जर लगाना चाहते हो तो ये नहीं लगेगा, और इसमें extension socket लगाना पड़ेगा तभी आप इसको use कर सकते हो, क्योंकि बेसिकली मैं ये Heavy load के लिए use में लाने के लिए extension board बनाया हूँ और ये 16 एम्पियर का socket लगा हुआ है, तो इसमें कवर्ड रहता है ताकि कोई अगर बच्चा इसमें फिंगर लगाए तो इसको शॉक ना लगे, उसके सेफ्टी के लिए ऐसा 16 एम्पियर socket में दिया हुआ रहता है। तो इसके लिए मैं extension socket लगा देता हूँ और फिर मैं चार्ज करके देखता हूँ कि क्या मेरा फ़ोन चार्ज हो रहा है या नहीं। तो फर्स्ट मैं सप्लाई दे देता हूँ। अब देखो फ़ोन चार्ज हो रहा है। उसके बाद मैं दूसरे वाले socket में लगाता हूँ और आप लोगों को चेक करके बताता हूँ कि ये चार्ज हो रहा है या नहीं।
तो आप देखो दूसरा socket भी चार्ज हो रहा है। और मैं इसमें ना स्विच दिया हूँ ना इंडिकेटर दिया हूँ। अगर आपको स्विच और इंडिकेटर का भी extension board बनाना सीखना है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख के सीख सकते हो। आई होप आपको ये video अच्छा लगा हो और आप इससे connection करना सीख गए हो। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग video के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि रेगुलर अपडेट मिलता रहे आपको। Thank you for watching my videos.